समूह प्रसन्न है आलादित है और प्रतीक शारत मान्निय प्रधान मंतरी महोदे के संबोधन के भारत माता की भारत माता की मेरे प्यारे देश वाचियों मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है जहम देश के लिए मर मिटने वाले देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले आजीवन संगर्ष करने वाले फांसी के तक्त पर चड़ करके भारत मा की इस पर्व में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए सवभाग्य दिया है यह देश उनका रणी है ऐसे हर महापुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहाव व्यत्त करते हैं मेरे प्यारे देश वास्यों आज जो महानुभाव रास्ट रक्षा के लिए और रास्ट निर्मान के लिए पूरी लगन से पूरी प्रतिवद्धा के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं चाहे वो हमारा किसान हो हमारा जवान हो हमारे नवजवानों का होसला हो हमारी माता और बहनों का योगजान हो दलीत हो पीडीत हो शोचीत हो वंचीत हो अभावों के बीज भी स्वतंत्रता के प्रतिव उसकी निश्टा लोगतंत्र के प्रतिव उसकी त्रद्धा कि पूरे बिश्व के लिए एक प्रेरख घटना है मैं आज ऐसे सभी को आदर पुर्वक नमन करता हूँ प्यारे जेश्वासियों इस वर्ष और पिछले कुछ वर्षों से प्राकृतिक आपदा के कारण हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है प्राकृतिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवार्जन खोए है संपत्ति खोई है राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेदना व्यक्त करता हूँ और मैं उन्हें विश्वाद दिलाता हूँ यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है मेरे प्याने देश स्वासियों हम जरा आज हदी के पहले के वो दिन याद करें सेंकडो साल की घुलामी हर कालखन संगर्ष का रहा युवा हो, बुजुर्ग हो, किसान हो, महिला हो, आदिवासी हो उन्होंने गुलामी के खिलाब जंग लड़ते रहे अभीरत्न जंग लड़ते रहे इतियास गवाँ है कि 1857 के 1857 संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आदिवासी छेत्र थे जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था साथियों गुलामी यदा इतना लंबा कालखन जुल्मी शाचक अप्रम पार यातनाए सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तरकीव है उसके बावजूद भी उस समय की जन संग्या के हिसाब चारिब चालिस करोर देश वासी आजादी के पुर्व चालिस करोर देश वासीों ने वो जजवा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना लेकर के चले एक संकल्प लेकर के चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर था बंदे बातरम एकी सपना था भारत की आजादी का चालिस करोर देश सवासीों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुरुबच थे सिर्फ चालिस करोर चालिस करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके भैंच दिया था गुलामी की जंजुरों को तोर दिया था अगर हमारे पुरवज जिनका खुन हमारी रगों में है आज हम तो एक सो चालीस करोड है अगर चालीस करोड गुलामी की बेडियों को तोर सकते है अगर चालीस करोड आज हादी के सपने को पुर्ण कर सकते है आज हादी लेकर के रह सकते है तो एक सो चालीस करोड देश के मेरे नागरिक 140 करोन मेरे परिवार जान अगर संकल पर ले करके चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारिद करके चल पड़ते हैं कदम से कदम मिलाकर कंदे से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनोदियां कितनी भी क्यों न हो अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों न हो संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी हर चुनोदि को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विक्सिद भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं अगर 40 करोर देश वासी अपने पुर्शार से, अपने समरपण से, अपने त्यारच से, अपने बलिदान से आजादी दे सकते हैं, आजाद भारत बना सकते हैं तो एक सो चानिस करोर देश वासी उसी भाव से संब्रद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्ध थे और आज हादी मिली थी आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिबद्ध था अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्ध था आज हादी दिला सकती है तो देश के लिए जीने की प्रतिबद्ध था सम्रद्ध भारत भी बना सकती है साथियों विट्शिद भारत 2047 इस दिरब भाशन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिश्ण चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिये जा रहे हैं और हमने देश वाशियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरिकों ने विट्शिद भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये है हर देश वाशियों का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाशियों का संकल्प उसमें जलगता है युवा हो बुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीद हो आदिवाजी हो पहड़ों में रहने वाले लोग हो जंगल में रहने वाले लोग हो शहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का 100 साल मनाएगा तब तक विश्शित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझाओं को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्किल केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 विश्शित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफैक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटीज ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतने सालों के बार हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आक मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाच पैदा करते है जिसको हम स्री अन्न कहते है उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाओ दिया कि देश में स्थानी अस्वराज के संस्ताओं से ले करके अनेक इकाईया है उन सब में गवननस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रतिक चिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ट सिटी बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृतिक अपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो पारंपारिक टेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब आगभी होलिस्टिक हेल्ड केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की पारंपारिक आउसदिया और मेलनेस हब के रुपे भारत को विख्षित करना चाहिए कोई कहते है कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी उकनोमी बनना चाहिए साथियों में इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाश्यों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये है मैं समझता हूँ जब देश वाश्यों के इतनी विशाल सोच हो देश वाश्यों के इतने बड़े सपने हो देश वाश्यों के इन बातों में जब संकल्प जलते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाई पर पहुंच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सिरब कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिशम के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के 18,000 गाउं में समय सिवा में बिजली पहुंचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आज हादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विज़ारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुंच जाती है तब सामान्य मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब बलार किर्ज़ स्वच्च भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैटे विए लोग हो गाउं के लोग हो, गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे-छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्चता क्या भातावन बन जाए स्वच्चता की जर्चा हो स्वच्चता के संदन में एक दूसरे को रोक तोकने का निरंतर प्रयाद चलता रहे मैं समझता हूँ कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे जल जीवन मीशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोर परिवारों को जल जीवन मीशन के तहट नल से जल पहुच रहा है आज पंदरा करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके है हमारे कौन लोग बन चीत थे इन वेवस्ताओं से कौन पीछे रह गए थे समाँच के अगरिम पंक्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीता थे मेरे दलीत मेरे पीडीत मेरे शोशीत मेरे आधिवासी भाई बैन मेरे गरीब भाई बैन मेरे जुगी जोपनी में जिन्दी की गुजादने वाले लोग बही तो इन चीजों के अभाओं में जी रहे थे हमने अनेक ऐसे प्राथविक में आवसेक्ताओं की पूर्ती के लिए जो प्रयास किया और उसका परणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है हमने वोकल फ़र लोकल का मंत्र दिया आज मुझे खुशी है कि वोकल फ़र लोकल ने अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है हर डिस्टिक अपनी पैदावर के लिए गर्व करने लगा है वन डिस्टिक वन प्रोडुक का माहुल बना है अब वन डिस्रिक वन प्रोडक को, वन डिस्रिक का वन प्रोडक एक्सपोर्ड कैसे हो, उस दिशा में हर जिले सोतने लगे है, रिन्यूबल एनरजी का संक्रप लिया था, जीट ट्वेंटी समों के देशों ने जितना किया है, उससे जादा भारत ने किया है, और भारत ने उ पूरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है साथ्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोरणा के वो संकिट का विश्व में सबसे तेज गती से करोरों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देश्व में हुआ यही देश है जो कभी आतता है या तंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइड करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइड करती है तो देश के नवजवानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यहीं बाते हैं जो आज 140 करोर देश स्वास्यों का मन गर्व से भरा हुआ है आत्म विश्वास से भरा हुआ है साथियों इन सारी बातों के लिए एक सुविचारिज प्रयास हुआ है रिफॉर्म की परंपरा को सामर्थ दिया गया है नकर तरीकों के नकर लश्खों लेकर के और जब राज नितिग नेत्रुत्व की संकल पर शक्ति हो दड़ विस्मात हो जब सरकारी मशिंडरी उसको लागू करने के लिए समर्पन भाव से जुड़ जाती है और जब देश के हर नागरी उस सपने को पूरा करने के लिए जन भागी दारी करने के लिए जन अंदोलन बनाने के लिए आगे आता है तब हमें निस्षित प्रणा मिलता ही रहता है मेरे प्यारे देश वासियों हम ये न भूले कि देश उस परितिस्यों सभी दसकों तक भी आज आजी के बाद समय बिताया है जब होती है चलती है अरे तो चलेगा हमें क्या महनत कने की जरूता है अरे मामला है आजने पेड़ी दिखे जी अरे हमको मोका मिला है यार मोच कर लो आगे वाला आगे का जाने हमें क्या कर रहा है हम अपना समय निकाल दे अरे नया करने जाओ गयो कोई बबाल उर जाए पता नहीं क्यों देश में स्टेटस को का माहूल बन गया था जो है उसे से गुजाना कर लो यही का माहूल बन गया था और लोग तो कहता है रे छोड़ो आप कुछ होने वाला नहीं है चलो ऐसा ही मन मर गया था हमें इस मानसिक्ता को तोड़ना था हमें विश्वास से भरना था और हमने उस दिसा में प्रया किया कई लोग तो कहते थे अगली पीडी के लिए काम हम अजबी से क्यों करें हम तो आज का देखे लेकिन देश का सामान ने नागरी ये नहीं चाहता वो बढ़लाव के इंतजार में था वो बढ़लाव चाहता था उसकी ललक थी लेकिन उसके सपनों को किसी ने तबज्जु नहीं दी, उसके आचा आताांचखाब को पेष्णा को तबज्जु नहीं दी गई और उसके कारण को मुसीबतों को जेलते हु गुज़ारा करता रहा, वो reform का इंतजार करता रहा हमें जिम्मेदारी दी गई और हमने बड़े रिफॉर्म्स जमीन पर उतारे गरीब हो मिड़े क्लास हो हमारे वन्चीत लोग हो हमारी बढ़ती जती शहरी अबादी हो हमारे नवजवानों के सपने हो संकल्प हो अकांचाय हो उनके जीवन बड़लाव लाने के लिए रिफॉर्म्स का बार्ख हमने चूना और मैं बेस वाद्शों को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ रिफॉर्म्स के प्रति हमारी जो प्रतिबतता है वो पिंक पेपर के एडिटोरियल के लिए सिमित नहीं है हमारे रिफॉर्म्स की ये प्रतिबतता है वो चार दिन की वहवाही के लिए नहीं है हमारी रिफॉर्म्स की प्रक्रिया किसी मजबूरी में नहीं है देश को मजबूती देने के इरादे से है और इसलिए मैं आज क्या सकता हूँ रिफॉर्म का हमारा मार्क एक प्रकार से ग्रोफ की ब्ल्यूप्रिंट बनी हुई है यह हमारा रिफॉर्म यह ग्रोफ यह बढ़ाओ यह सिरफ डिबेट कलब के लिए इंटलेक्शल सुसाइटी के लिए एकश्पर्ट लोगएं के लिए सिरफ चर्चा का विशे नहीं है साथ कियों हम राजनिती मजबूरी के कारण नहीं किया है हम जो गिल्टी कर रहे हैं और राजनिती का भागा गुणा करके नहीं होते हैं हमारा एकी संकल्प होता है नेशन फर्स्ट नेशन फर्स्ट रास्त हिद सुप्रेम ये मेरा भारत महान बने इसी संकल्प को लेकर करके हम कदम उठाते हैं साथियों जब रिफॉर्म की बात आती है एक लंगा परिवेश आए अगर मैं उसकी चर्चा में चला जाओंगा तो साइद गंटों निकल जाएंगे लेकिन एक छोटे सा उदान देना चाहता है बैंकिंग सेतर में जो रिफॉर्म हुआ अब सोचिए बैंकिंग सेतर का क्या हाल था नविकास होता था नविस्तार होता था नविस्वाद बढ़ता था उतना ही नहीं चिस प्रकार की कारणा में चले उसके कारण हमारे बैंक संकटों से गुजर रहे थे हमने बैंकिंग सेक्टर को मजबूत बनाने एक लिए अनेक भी रिफॉर्म किये और आज उतका गरण हमारी बैंक विश्व में जो इनी गुनी मजबूत बैंके हैं उसमें भारती बैंकों ने अपना स्थान बनाया है और जब बैंक मजबूत होती है नहीं तब पॉर्मल एकॉनोमी की ताक़त भी बढ़ती है जब बैंक की वहोस्ता बन जाती है जब सामाने गड़ खास करके मद्दमबर के परिवार की जो रिक्वार्मेंट होती है उसको पूरा कदे की सबसे बड़ी ताकत बैंकिंग सेक्टर में होती है अगर उसको होम लोन चाहिए उसको वेहिकल का लोन चाहिए मेरे किसान को ट्रेक्टर के लिए लोन चाहिए मेरे नवजवानों को स्टार्टप के लिए लोन चाहिए मेरे नवजवानों को कभी पढ़ने के लिए एजुकेशन के लिए लोन चाहिए किसी को विदेश दाने क मुझे खुची है मेरे रेड़ी पट्री वाले लाखो भाई बहन आज बैंक से साथ जूड़ करके अपनी नई उचाईयों को प्राप्त कर रहे हैं और विकास की दिशा में वो भागीदार बन रहे हमारे मसमिस हमारे लगूक्तियों के लिए तो बैंक एक सबसे बड़ी सहाय होती है उसको रोज मर्णा पैसों की जरूत होती है अपने नित्यमर्जी प्रप्रगति के लिए और उस काम को हमारी मजबूत बैंकों के कारणा संभव हुआ है साथियों कि दुर्भागिस हमारे देश हुए आजादी तो मनी लेकिन लोगों को एक प्रकार दे माई बाप कल्चर से घुजरना पड़ा है सरकार के पास मांगते रहो सरकार के पास हाथ फालाते रहो किसी की सिफारिश के लिए रास्ते खोथते रहो वही कल्चर डेवलप हुआ था आज हमने गवर्णनस के इस मोडल को बदला है आज सरकार खुद लाभारती हितारती के पांच जाती है आज सरकार खुद उसके घर गैस का चुला पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर पानी पहुचाती है आज सरकार खुद उसके घर बिजली पहुचाती है साथियों बड़े रिफॉर्म के लिए हमारी सरकार बहुत ही प्रतिवत है और हम इसी के द्वारा देश में प्रगति की राह को चुनना चाहते हैं साथियों देश में नई व्यवस्ताइब बन रही है देश को आगे ले जाने के लिए अनेक वीत नीतियों को अनेक वीत पालिसिस को निरंतर बनाये जाये और नए सिस्टिम पर देश का भरोसा भी बढ़ता रहता है निरंतर बढ़ता रहता है आज जो 20-25 साल का नवजवान है जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नवजवान था उसने अपनी आखों के सामने ये बडलाब देखा है दस साल के फीतर फीतर उसके सपनों का अकार मिला है धार मिली है और उसके आत्मे विश्वास में एक नई चेतना जगी है और वही देश का एक नया सामर्त के रुपे उभरनारवद आज बिश्व भर में भारत की साख बड़ी है भारत के प्रति देखने का नजरिया बड़ला है आज बिश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले है रोजगार के अंगिनित नए अवसर जो जाएदा आज आदी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थे वो आज उनके दर्वाजे पर दस्तक दे रहे संभावनाओं बढ़ती गई है नए मोके बन रहे है मेरे देश के विवाओं को अब धीरे धीरे चलने का इरादा नहीं है मेरे देश का नव जवान इंक्रिमेंटल प्रगति में भी स्वाथ नहीं करता मेरे देश का नव जवान छलांग मारने के मूड में है वो छलांग मारके ने के नई सिद्यों को प्राप्त करने के मूड में है मैं कहना चाओंगा भारत लिए गुलन ने रा है, वेश्विक परि methिति के तुलना में भी देखें, ये गुलन ने रा है, ये हमारा स्वानीम कालखंड है, मेरे टर देश्वाजियों ये आउसर हमें जाने नहीं देना है, ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए, और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को ले करके चल पड़ेंगे तो हम देश की स्वाणिम भारत की जो अपेक्षा और हमें विश्चित भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे हम सद्यों की बेडियों को तोड़ करके निकले हैं आज तुरिजम का ख्षेत्र हो, MSM का ख्षेत्र हो, एजुकेशन हो, हेल्ड सेक्टर हो, ट्रांसपर्ट सेक्टर हो, खेती और किसानी का सेक्टर हो हर सेक्टर में एक नया आदूनिक सिस्टिम बन रहा है हम विश्व की बेस्ट प्रक्टिसिस को भी आगे रखते हुए, हम हमारे देश की परिस्टितियों के अनुसार आगे बढ़ना चाहते हैं हर सेक्टर में आदूनिक्ता की जरूरत है नयपन की जरूरत है टेक्नोलोजी को जोनने की जरूरत है और हर सेक्टर में हमारी नई नीतियों के कारण इन सारिक शेत्रों में नया सपोर्ट मिल रहा है नई ताकत मिल रही है हमारे सारे अवरोध हटे हमारी मंदी से दूर हो हम पूरे सामर्ज़ के साथ चल पड़े खील उठे सपनों को प्रा करके रहे सिद्धी को हम अपने नीकर देखे हम आत्मसाथ करे उस दिशा में हम चलना है अब आप देखिए कितना बड़ा बड़ा रहा है मैं एक दम जमीनिस्टर की बात करूँ विमेन सेल्फ हेल्फ गुरूप आज दस सार में हमारे दस करोर बहने विमेन सेल्फ हेल्फ करेप में जुड़ी है दस करोर नई बहने हमें गर्व हो रहा है कि हमारे सामान ने परिवार की गाउं की दस करोर महिला आर्थिक रुप से आत्मनिर्भर बन रही है और जब महिला आर्थिक रुप से आत्मनिर्भर बनती है तब परिवार की निर्णे प्रक्रिया की हिस्सेदार बनती है एक बहुत बड़ी सामाजी परिवर्तन की गारंटेजर करका आती है मुझे गरव है इस बात पर लेकिन साम साथ मुझे गरव इस बात भी है कि हमारे CEO आज दुनिया भर के अंदर अपनी धाक जमा रहे है भारत के हमारे CEO विश्व भर में अपनी धाक जमा रहे है हमारे लिए खुजी की बात है कि एक तरफ मेरे CEO दुनिया भर में नाम कमा रहे हैं भारत का नाम बढ़ा रहे हैं तो दूसरी तरफ Women Self-Hol Group से एक करोड मेरी सामान ने परिवार की माताय बेने लखपती दीदी बनती है मेरे लिए ये भी उतना ही गर्वी की बात है अब हमने Self-Hol Group को 10 लाग रुपए से 20 लाग रुपए देने का निरिक किया अब तक 9 लाग करोड रुपए बैंकों के माध्यम से हमारे इन Women Self-Hol Group को मिले हैं और जिसके मदद से वो अपने अनेक वित कामों को बढ़ावा रहे है मेरे साथियों मेरे नौजवान इस तरफ ध्यान दे Space Sector एक future है हमारे साथ जुड़ा हुआ एक महत्वपण पहलू है हम उस पर भी बल दे रहे हैं हमने Space Sector में बहुत reform किये हैं जिन बंद्धनों में हमने Space Sector को बांद के रखाता है उसे हमने खोल दिया है आज सेंक्रो स्टार्ट अप स्पेस के सेक्टर में आ रहे हैं वाइबरेंट बनता जाता हमारा Space Sector भारत को एक शक्तिशाली राष्ट बनाने का एक महत्वपुन अंग है और हम इसको दूर की सोच के साथ मजबूती दे रहे हैं आज प्रावेट सेटलाइट प्रावेट रॉकेट लांच हो रहे हैं ये गर्व की बात है आज मैं कह सकता हूँ जम नीती सही होती है नियत सहीत होती है और पूर्ण समर्पन से राष्ट का कल्यान यही मंत्र होता है तो निश्चित प्रणाम हम प्राव तक करके रहते हैं मेरे प्यारे देश्वास्चियो आज देश में नए अवसर बने तब मैं कह सकता हूँ दो चीज़े और हुई जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई शलांग दी है और यह है पहला है आधुनिक इंफरस्ट्रक्चर का दर्बान हमने इंफरस्रक्चर को आधुनिक बनाने के दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए है और दूसरी तरफ सामान ये मानवी के जीवन में जो बादाएं है इस अब लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया है पिछले एक दसक में अभूत पुर्व इंफरस्रक्चर का विकास हुआ है रेल हो रोड हो, एरपोर्ट हो पॉर्ट हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो दूर सुदूर इलाकों में हस्पताल बनाने की बात हो आरों के मंदिर बनाने की बात हो मेडिकल कॉलेजों का काम हो आईश्मान आरों के मंदिरों का निर्मान चलता हो साथ हजार से जादा अमृत सरोवर बने हो दो लाग पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जान बिछाया जा रहा हो चार करोर पके घर बनना गरीबों को एक नए आस्रे मिलना तीन करोन ने घर बनाने के संकप के साथ आगे पढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्थ इस्ट उसका इलाका आज इंट्रा सेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने यह जो काया कल्प किया है उसका सबसे बड़ा दाप समाथ के उन वरगोत घंँ हम पहुँचे हैं जो ग्यामिन शट के बहां बनी है जिन की तरफ कोई देखता नहीं था जूस इलाकों को नहीं देखता था जिन्काऒों को नहीं देखता था बली थो, पीडी थो, छोची थो, वंची थो, पिछड़े हो, आदिवासी हो, जंगल पर रहने वाले हो, दूर सुधूर पहड़ों पर रहने वाले हो, सीवा वरतिस्थान पर रहने वाले हो, हमने उनकी आवश्यक्ता की पूर्ती किये हैं, हमारे मच्वारे भाई बैनों की जावर्चक्ताओं को पराकरना हमारे पस्वालों को जीवन को बिदलना एक प्रकार से सर्वांगिन विकास का प्रयास हमारी नीतियों में रहा है हमारे रिफॉर्म में रहा है हमारे कारकमा में रहा है हमारी कारशैली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युव को होता है उनको नएने अवसर मिलते हैं नएने शेत्र में कदम रखने का उसके लिए संभावनाय बन जाती है और वही तो सबसे ज़्यादा रोजगार दे रहा है और सबसे ज़्यादा रोजगार प्राप्त करने का अवसर इनी समय में उनको मिला है हमारा जो मद्नबर के पर quality of life पे जो उसके पेक्षा हैं सरकार की कठिनाईयों से मुक्ति की उसकी जो पेक्षा है उसको पूर्ण करने के लिए हम निरंतर प्यात करते हैं और मैंने तो सपना देखा है कि 2047 जब विक्सित भारत का सपना होगा तो उसकी एक ही काई ये भी होगी कि सामान्य मानव के जीवन में सरकार की दखले कम हो जहां सरकार की जरुवत हो बहां अभाव नहों और जहां सरकार की बेवकारण प्रभाव भी नहो इस प्रकार की ववस्ताक पर हम प्रतिवर्दीत हैं मेरे प्यारे देश वाजियो हम जरुत छोटी छोटी जरुतों पर भी ध्यान देते हैं हम छोटी छोटी आवस्टताओं पर ध्यान देते हैं और उसको लेकर हम चलते हैं चाहे हमारे गरीब का घर का चूला जलता रहे गरिब की मा को कभी आंसु पी करके सोना न पड़े और इसके लिए मुप्ति लाज की योजना हमारी चल देए बिजली पानी येस अब सैचुरेशन के मूड पर है और जब हम सैचुरेशन की बात करते हैं वो शत्र प्रकिशत होता है जब सैचुरेशन होता है तो उसको जाती वाद का रंग नहीं लगता है जब सैचुरेशन होता है तो उसको इमें पान ठीकता का रंग नहीं लगता है जब सैचुरेशन का मंतर होता है तब सच्च अर्थ में सब्का साथ सब्का विकास का मंतर साकार होता है लोकों के जीवन में सरकार की दzkल कम हो उजदिशा में हमने हजारों कमप्लाइंसिज के लिए सरकार सामा निमानभी पर बोण डालती थी उन सारे कमप्लाइंसिज को दूर किया हमने देस वाख्यों के लिए ڈेह हजार से जादा कानूनों को खत्प कर दिया ताकि कानूनों की जंजाल के ने देश स्वाज्चियों को फस्तना न पड़े हमने छोटी-छोटी गल्तियों के कारण ऐसे कानूं बने थे उनको जेल बे अदर तकेल दिया जाए हमने उन छोटे-छोटे कानूनों से जेल जाने के जो परंपराय थी उन सारे कानूनों को नस्ट कर दिया और कानूनों को जेल बेजने के प्राफदान को व्यवस्ता से बाहर कर दिया है आज हमने जो आज़ादी की विरासत की विरासत के गर्वे की बात हम जो करते है सद्धियों से हमारे पास जो क्रिमिनल लाउ थे आज हमने उसको नए क्रिमिनल लाउ जिसको हमने नयाई सहीता के रूप में और जिसके मूल में दन नहीं पर नागरी को नयाई इस भाव को हमने प्रबल बनाया है इस अब लिविंग बनाने लिए देश को आपी मिशन में काम करा है हर लेवल पर मैं सरकार के प्रतिनी जीजों का आवान करता हूँ मैं जन प्रतिनी ती वो किसी भी दल के क्यों नहों किसी भी राज्य के क्यों नहों सबसे आगर करता हूँ कि हमने एक mission mode में ease of living के लिए कदम उखाने चाहिए मैं हमारे युवाओं को professionals को सब को मैं कहना चाहता हूँ आप अपने स्थान सान पर जहां पर आपको छोटी छोटी दिक्कते होती है आप उसके solution को लेकर के सरकार को चिठी लिखते रही है सरकार को बताईए कि बिना कारण की कठिनाई आए उसको दूर करने से कोई नुक्सान नहीं है मैं पक्का मानता हूँ आज सरकारे सम्वेदन सिल है हर सरकार स्थानिय स्वाराज की संस्ता होगी या राज्य सरकार होगी या केंदर सरकार होगी उसको तवज्जु देगे गवरनेंस में रिफॉर्म्स यह हमें विक्सित भारत एड़ पेंटी फॉर्टी सेवन के सपने के लिए हमने उसको जोड लगागर के आगे बढ़ाना होगा ताकि सामान ने मानवी के जीवन में अवकास ही अवकास पैदा हो रुकावटे खत्म ही खत्म होती चली जाए नागरीकों का डिगनीटी ओप सिटीजन नागरीकों के जीवन में सम्मान मिले डिलिवरी के समझ में कभी किसी को यह कहने के मौबद नाया कि यह तो मेरा हक ठक मुझे मिला नहीं उसको खोजना न पड़े सरकार के गवर्नस में डिलिवरी सिस्टिम को और मजबूदी चाहिए आप देखिए देश में जब हम रिफॉर्म की बात करते हैं आज देश में करीब करीब तीन लाख समस्ताय काम करिए चाहिए पंचायत हो नगर पंचायत हो नगरपाली का हो महानगरपाली का हो यूटी हो स्टेट हो डिस्टिक हो चोटी मोटी तीन लाख करीब करीब काईया है अगर ही हमारे तीन लाख की काईयों को मैं आज आवान करता हूँ कि अगर आप साल में अपने स्तरपन जिन चीज़ों की ज़रुत है सामानिय मानवी के लिये दो रिफॉर्म कड़े जादा नहीं कह रहा हूं मेरे सात्यों एक पंचा है तो ये राच्य सरकार हो कोई भाग हो शिरब एक साल में दो रिफॉर्म और उशको जमीन पर उतारे आप देखिये हम देखते ही देखते एक साल में करीब परी पचीस-तीस लाख रिफॉर्म कर सकते हैं जब पचीस-तीस लाख रिफॉर्म हो जाए तब सामान्य मानवी का विश्वास कितना बढ़ जाएगा उसकी शक्ति रास को नहीं इचाई पर ले जाने में कितनी काम आएगी और इसलिए हम अपने स्तर पर होती है चलती से मुक्ति पाकर के बदलाओं के लिए आगे आए हिम्मत के साथ आगे है और सामान्य मानवी की जरुत चोटी-चोटी जरुत होती है पंचाईट लेवल पर भी वो मुसीबते जेल रहा है उन मुसीबतों से मुक्ति दिलाएं तो मुझे पक्का भी स्वास है कि हम स नई सिद्वियों को चुमना चाहता है नए नए सिखरों पर कदम रखना चाहता है और इसलिए हमारी कोशिज है हर सेक्टर में कार्यकों हम गती दे तेज गती दे और उसके बारा पहले हम हर सेक्टर में नए आउसर पैदा करे है दूसरा इस बदलती हुई ववस्ताओं के लिए जो सपोर्टिम इंफ्रसक्टर से ही है उन इंफ्रसक्टर पर हम बदलाओ के मजबूती देने के दिसा में काम करे और तीसरी बात है नागरीकों की मुल्भूत सुविधाओं के भिशे में हम प्रात्विक्ता दे उसको बल दे इन तीनों भारत में एक एस्परेशनल सुसाइटी का निर्मान किया है और उसके पन्राम सरूप आज समाज खुझ एक विश्वास से भरा हुआ है हमारे देश वास्चों की आकांचा है उनके एस्परेशन्स हमारे नव जबानों की उर्जा हमारे देश के सामर्थे के साथ जोड़ करके हम आगे बढ़ने की एक लड़क ले करके चल रहे मुझे पीश्वाद है रोजगार और स्वरोजगार नए रिकॉर्ड के आउसर पर हम काम किया है प्रती व्यक्ति आज आज दोगुनी करने में हम सभल हुए हैं ग्लोबल ग्रोथ में भारत का योगजान बढ़ा है भारत का एक्षपोर्ट लगातार बढ़ रहा है विदेशी मुद्रा भंडार लगातार बढ़ा हुआ है पहले से दोगुना पहुँचा है ग्लोबल समस्तानों का भारत के पती भरोसा बढ़ा है मुझे विश्वात है भारत की दिशास ही है भारत की गती तेज है और भारत के सपनों में सामरत है लेकिन इस सबके साथ समवेदन सिल्टा का हमारा मार्ग आमारे लिए उर्जा में एक नई चेतना भरता है ममभाव हमारे कारे के इसले है समभाव भी चाहिए ममभाव भी चाहिए उसको ले करके हम चलना है साथियों, मैं जब करोना काल को याद करता हूँ कोरोना की वैस्विक में हमारी के बीच सबसे तेजी से एकोनोमी को बहतर बनाने वाला कोई देश है तो वो देश भारत है तब लगता है कि हमारी दिशा सही है जब जात पात मत पंत उपर उठकर हर गड़ तिरंग फैराये जाता है तब लगता है देश की दिशा सही है आज पुरा देश तिरंगा है हर गर तिरंगा है न कोई जात है न कोई पात है न कोई उच है न कोई नीच है सभी भारती है यही तो हमारी दिशा की ताकत है जब हम पतीश करों लोगों को गरीबी से बाहर निकालते है तब हमारा विश्वास पक्ता हो जाता है कि हमने गती को बराबर मैंटेन किया है और सपनों को साकार करना दूर नहीं है जब सो से अधिक आकांची जिले अपने राज के अच्छे जिलों की परदा कर रहे बराबरी कर ले लगे हैं तो हमें लगता है कि हमारी दिशा और गती दोनों सामर्तवान है जब हमारे उन आजिवासिसाथियों को वो मदद मिलती है पीम जन्मन के द्वारा उनको जो योजना ही पहुँची थी आबादी बहुत छोटी है लेकिन बहुत दो सुर्दूर इलाकों में छुट पुट छुट पुट पुट परिवार रहते हैं हमने उनको खोच के निकाला है उनके लिए चिंता की है तब लगता है कि सम्वेदन सिल्टा से जब काम करते हैं तब संतोष कितना मिलता है वर्किंग मुमेन के लिए पेड मेटनिटी लीव बारा हफ्ते से बढ़ा करके छब्विस हफ्ते कर दिते हैं तब स्रम नारी का सम्मानी करते हैं इतना नहीं है नारी के पर दिए सम्वेदन सिल्ट भावते निर्णे करते हैं जब मेरे दिव्यांग भाई बहन भारतिये साइन लेंग्वेज की बात हो या तो सुगम में भारत का भियान हो उसको लगता है कि मेरी भी डिगनीटी है मेरे पते संमास बेश के नागरी संमान के भाव से देखता है और परालंपिक में तो अमारी ख्याड़ी नहीं नहीं ताकत दिखाने लगे हैं तब लगता है कि यह जो मेरा ममअ भाव है हम सबका ममअ भाव है उसकी ताकत नजराती है हमारे ट्रांसजेंडर समाज के पती हम जीस संबिजना के साथ नेरें बना रहे हैं हम नएने कानून बना रहे हैं उनको सम्मान का जीवन देने के लिए हम प्रैस कर रहे हैं तब बडलाव के हमारी दिशा सही दिखता है सेवा भाव से किये गए इन कामों का जो त्रिवीत मार्गों से हम चले हुए इन कामों का एक सीधा सीधा लाफ आज उसके परड़ाम के रूप में हमें नजर आ रहा है साड़ साल बाद लगातार तीसरी बार आपने हमें देश सेवा का मोका दिया है मेरे एक सो चालिस करोर देश वासी आपने जो आशिरवाद दिये हैं उस आशिरवाद में मेरे लिए एक ही संदेश है जन जन की सेवा हर परिवार की सेवा हर छेत्र की सेवा और सेवा भाव से समाज की शक्ति को साथ ले करके विकास की नई उचाईयों पर पहुंचना 2047 विक्सित भारत के सपने को ले करके चलना उसी एक संदेश को ले कर मैं आज लाल किले की प्राचीर से हमें आशिरवाद देने के लिए मैं कोटी कोटी देश वाचियों का सर जुका करके आभार व्यक्त करता हूँ मैं उनके प्रतिन नत मस्तख होता हूँ और मैं उनको विश्वास दिलाता हूँ कि हमें नई उचाईयों को नए जोस के साथ आगे बढ़ना है हमें सिर्फ जो हो गया है उस संतोश मान करके बैठने वाले हम लोग नहीं है वो हमारे समस्कार में नहीं है हम कुछ और करने के लिए और आगे बढ़ने के लिए और कुछ और ने उचाईयों को पार करने के लिए हम आगे बढ़ना चाहते है विकास को सम्रुद्धी को सपनों को साकार करने को संकल्प्वतों को ले जीवन खपाने को हम अपना स्वभाव बनाना चाहते है देश वात्षियों का स्वफाव विनारा चाहते हैं मेरे प्यारे देश वात्षियों आज नई सिख्षा नीती बहुत एक मात्रों में कई राच्चों ने उसको अच्छा इनिसेटिव लिए है और उसके कारण आज एक 21 सजी के अनुरूप हमारी सिख्षा व्यवस्ता को जो अंबल देना चाहते हैं और विश्षित भारत के सपने के लिए जिस प्रकार से मारव समूत तयार करना चाहते हैं नई सिख्षा नीती बहुत बड़ी भूमी कादर है मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे देश के नवजवानों को अब विदेशों में पढ़ने के लिए मजबूर होना पड़े मद्नमबर के परिवार के लाखो करोडों रुपिया बच्चों को विदेश पढ़ने के लिए भेजने में खर्ट हो जाए हम यहां ऐसी शिख्षा व्यवस्ता का विक्सित करना चाहते हैं कि मेरे देश के नव जमानों को विदेश जाना न पड़े मेरे मद्नमबर के परिवारों को लाखो करोडो रुपिया खर्ट करना न पड़े इतना ही नहीं ऐसे संस्तान निर्माण हो ताकि विदेशों से लोग भारत के अंदर मूह मूह मूडे अभी अभी हमने बिहार का हमारा गवर प्रदित्यात रहा है नालंदा उनिवर्सिटी का अपना निर्माण किया है फिर से एक बार नालंदा उनिवर्सिटी काम करना शुरू कर दिया है लेकिन हमें सिख्षा के छेत्रा है फिर से एक बार सद्यों पुराने उस नालंदा स्पिरीट को जाग जगाना होगा उस नालंदा स्पिरीट को जीना होगा उस नालंदा स्पिरीट को लेकर के बड़े विश्वात के साथ विश्वगी ग्यान की परंपराओं को नई चेतना देने का काम हमें करना होगा मुझे पुका विश्वात है कि नई शिक्षानिती ने मात्रु भाषा पर बल दिया है मैं राज्य सरकारों से कहूंगा मैं देश की सभी समस्थानों से कहूंगा कि भाषा के कारान हमारे देश की टैलेंट को रुकावट नहीं आनी चाहिए भाषा अवरुद नहीं होनी चाहिए मात्रु भाषा का सामर्थ हमारे देश के छोटे छोटे गरीब से गरीब माके बेटे को भी सपने पूरा करने का ताकत देता है और इसलिए हमने हमारी मात्रु भाषा में पढ़ाई Wan में मात्रु भाषा का स्थान परिवार में बातुर भाता का सान उसकी और हमें बल देना होगा मेरे प्याने देश वासियों जिस प्रकार से आज बिश्वकां मैं बड़लाओं नजर आ रहा है और सब जाकर के स्कील का महत्म बहुत बढ़ गया है और हम स्कील को और नई एक ताकत देना चाहते हैं हम इंडिस्ट्री 4.0 को धान मेरा करके हम स्कील डेवलप्मेंट चाहते हैं हम जीवन के हर खेत्र में हम एगरिकल्चर सेक्टर में भी केपिसिटी बिल्डिंग करके देने के लिए skill development चाहते हैं हम तो हमारा सभाई का ख्षेत्र हो उसमें भी एक नए skill development की और बल देना चाहते हैं और हम skill idea program को बहुत व्यापक रूप से इस पार लेकर के आए हैं budget में भी इसका बहुत बड़ा इस budget में internship को भी हमने बल दिया है ताकि हमारे नव जवानों को एक experience मिले उनकी capacity building हो और बाजार में उनका ताकत दिखाई दे उस पकार चाहते मैं skill युवानों को तयार करना चाहता हूँ और जिने कई हुआ और दोस्तों आज विश्वगी परितित को देखते हुए मैं साप साप देख रहा हूँ कि भारत का skilled manpower जो है हमारा skillful जो नवजवान है वो global job market में अमपनी तमक बनाएं हम उस सपने को लेकर के आगे चल रहे हैं साथियों विश्वदिश्टेजी से बदल दा है जीवन के हर शेत्र में science और technology का महत्मय बढ़ता चला जारे बाला हमें science को बहुत बढ़ देना के अवश्यक्ता है और मैंने देखा चंद्रयान की सफलता के बार हमारे school college के अंदर science और technology के प्रती एक नई रूची का वातामन बना है नई दिल्चस भी बढ़ी है तब हमारे सिक्षा संस्तानों ने यह जो मनोभाव बना है उसको नर्चर करने के लिए आगे आना होगा भारत सरकार ने भी research के लिए support बढ़ा दिया है हमने जादा से जादा चैस स्थापित किये हैं हमने national research foundation बना करके हमने उसको एक कानूनी परिवेश्ट में ला करके स्थाई रूप से एक व्यवस्ता विक्सित की हैं ताकि research को ले करके निरंतर बल मिले और यह research foundation उसकाम को करे मेरे बड़े गर्व की बात है कि budget में हमने एक लाग करोड रुपिया research और innovation के लिए हमने देने का निर्णे किया है ताकि हमारे देश के नौजवान के पात जो आइडियाज है उस आइडियाज को हम जमीन पर उतार पाएंगे साथियों आज भी हमारे देश में medical education के लिए हमारे बच्चे बाहर जा रहे है बैसा का है मैंने बहुत जादा था मद्दमपर के परिवार के उनके लाखों करोर उसके खर्च हो जाते है और तब जाकर के हमने पिछले दस साल में medical seat को करीब करीब एक लाग कर दिया आज मैं करीब पच्चीस हजार युवा हर साल विदेश में medical education के लिए जाते हैं और ऐसे ऐसे देश में जाना पड़ रहा है कभी कभी क्यों मैं सोच सुनता हूँ तो हरान हो जाता हूँ और इसलिए हमने ताइक किया है कि अगले पांच साल में medical line में 75,000 नई सीटे बनाई जाएगी मेरे प्यारे जेश वातिया विद्शिद भारत 2047 वो स्वस्त भारत भी होना चाहिए और जब स्वस्त भारत हो तो आज जो बच्चे हैं उनके पोशन पर आज से इध्यान देने के जरूरत है और इसलिए हमने विद्शिद भारत की जो पहली पीडी है उनकी तरफ विशे ध्यान दे करके हमने पोशन का एक भ्यान चला है हमने राश्टिये पोशन मिशन जुरू किया है पोशन को हमने प्रात्विक्ता दी है मेरे प्यारे देश वातियो हमारी कृसी व्यवस्ता को ट्रांस्फॉर्म करना बहुत जरूरी है समय की मांग है हम सद्यों से जिस परमसरतावे दबे हुए है जकडे हुए है उससे मुक्ति पानी होगी और हमारे किसानों को उसके लिए हम मदद भी दे रहे हैं हम उसको टांस्फरम करने के दिशा में लगातार काम करते आए हैं आज आशान रुण दे रहे हैं किसानों को टेक्नोलोजी की मदद दे रहे हैं किसान जो पैदावर करता हूँ उसको वैलु एडिशन के लिए हम काम कर रहे हैं उसके लिए मार्केटिंग के लिए पूरा प्रबंद करते हैं ताकि उसको एंड टू एंड हर जगा पे हैन होल्डिंग की विवस्ता हो उत दिशा में हम काम कर रहे हैं आज जब धर्ती माता के प्रती सारा विश्व चिंतित है जिस प्रकार से उर्वरक के कारण हमारी धर्ती माता की शहएद दिनो दिन विगरता जा रही है हमारी धर्ती माता की उत्पाचक तक छमता खतम होती चली जा रही है कम होती चली जा रही है और दो समाएं मैं मेरे देश के लाखों किषानों का अभार विक्त करना चाहता हूँ जिन्होंने प्राकृतिक खेती का रास्ता चुना है और हमारी धरती माता की सेवा करने का भी उन्होंने बिड़ा उटाया है और इस बार बजेट में भी हमने प्राकुर्तिक खेती को बल देने के लिए बहुत बड़ी योजनाओं के साथ बहुत बड़ा बजेट में प्रावधान किया है मेरे प्यारे देश्वासियों अज दुनिया के स्थिती मैं देखता हूँ तोरा विश्व होलिस्टिक हेल्ग केर की तरब मुड़ा है और तब उनको आर्गेनिक फूर्ड ये उनकी प्रसंपसंद बनी है आज विश्व के लिए आर्गेनिक फूर्ड का अगर कोई फूर्ड बास्केट बन सकता है तो मेरे देश का किसान बना सकता है मेरा देश बन सकता है और इसलिए हम आने वाले दिनों में उस सपने को लेकर के आगे चलना चाहते हैं ताकि और्गेनिक फूर की जो बिश्व की मांग है उस और्गेनिक फूर का बास्केट हमारा देश कैसे बने किसानों का जीवन आसान बने गाउमें टॉप क्लास इंटरेट कनेक्टिविटी मिले किसानों को स्वात्र सुविदाय मले किसान के बच्चों को पढ़ने के लिए स छोटी छोटे खेती के टुकणों पर पुरा परिवाराज जीना बड़ा मुश्किल हो रहा है। तब उनके नव जबारों के लिए वो स्कील मिले ताकि उनके नए रोजगार मिले, नए आएके साधन बने। इसका एक कॉंप्रियंसिव प्रयास हम कर रहे हैं। बिते वर्षों में, वुमेन लेड डेवलप्मेंट मोडल पर हमने काम किया है। इनोवेशन हो, एंप्लॉइमेंट हो, एंट्रेप्रिनर्शिप हो, हर सेक्टर में महिलाओं के कदाम बढ़ते जा रहे हैं। महिलाएं सिर्फ भागी जारी बढ़ा रहे हैं। इसा नहीं महिलाएं नैत्रुत्र दे रही है। आज अनेक शेत्रों में आज हमारी रक्षाट शेता में देख्ये वीद हमारा एरफोर्स हो आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महलाओं का हम दम खम देख रहें देश के लिए लेकिन दूसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती है और मैं आज लाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूँ एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा कि हमारी माताओ बेहनों बेटियों के प्रती जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रती देश का अक्रोष है जन सामाने का अक्रोष है इस अक्रोष को मैं महसूस कर रहा हूँ इसको देश को समाज को हमारी रवच्च सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजाँ हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए जरूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलाकार की महलाओं पर अत्याचार की घटना इगटती है तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षसी मनोबृति की व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कहीं नजर नहीं आती है कौने में कहीं पढ़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा होता कि ऐसा पाप करने वालों को भी डर पैदा हो कि ये पाप करने की हालत ये होती है कि फांसी पर लटगना पड़ता है और मुझे लगता है कि डर पैदा करना बहुत जरूरी है मेरे प्यारे देश स्वासियो हमारे देश में ऐसी एक आतर बन गई थी स्वभाव से हम देश को कमाँखना देश के प्रति गवरों के भाव का भाव होना ये पता नहीं क्यों हमारे जहन में गुज गया था और हम तो कभी कभी तो लेट आये तो कैसे थी इंडियन राइब शर्फ के साथ हम बोल देते थे देश को इन चीजों से हमने बाहर लाने में सफलता पाई किसी जमाने में कहाँ जाता गारे खिलोंने भी बाहर से आते थे वो दिन देखे हमने आज मैं गर्व से कह सकता हूँ कि मेरे देश के खिलाओन ने दुनिया के बाजार में अपनी थमख लेकर के पहुंच रहा खिलोंने अमरे एक्सपोर्ट होने शुरू हुए तो यह जमाना था हम मोबाइल फॉन इंपोर्ट करते थे आज मोबाइल फॉन का इको सिस्टिम बना है बहुत बड़ा हब बना है और आज मोबाइल फॉन दुनिया में एक्सपोर्ट करने लगे हैं यह भारत की ताकत है सांत्यों भविश के सांथ स्यमी कंडुक्टर जुड़ा हुआ है, आदुनिक टेक्रावच चुड़ी है, AI जुड़ा हुआ है, हमने स्यमी कंडुक्र मिशन पर काम शुरू किया है, हर उपकरण में मेरी निन या चीप क्यों न हो, क्यों ये सप्ना मेरे देश का नहुजवान patrimoni यहां हैं सारे इस प्रकार के रीसस्य स्कायाम हंदुस्तान में होते हैं अब reproduction भी हिंदूस्तान में होगा semiconductor का काम भी हिंदूस्तान में होगा और हम be phrase solution दुरिया को देने की चिस तेजी से पूरे देश में रोल आउट हुआ, हिंदुतान के करिपर सभी खेत्रों में फाउजी पहुंच गया, विश्व में तेज गती से फाउजी पहुंच आने में हम आगे रहे हैं, और देश साथियों में ने कहा हम रुखने वाले नहीं हैं, फाउजी पे रुख सेक्टर हमारी आदध हो गए थी, डिफेंस बजेट कितना ही क्यों हो, लेकिन कभी को सोचता नहीं था कि डिफेंस बजेट बढ़ा तो जाता कहा है, डिफेंस बजेट विदेशों से खरीदी में चला जाता था, अब हम चाहते हैं हम आत्मनिर फर बने, और मैं हमारी डिफ से नहीं लाएंगे, राष्ट के लिए जीना क्या कहते हैं, जो हमारे सेना के जमानों ने दिखाया है, और उसके कारण डिफेंस के सेक्टर में हम आत्मनिर फर होते चले जा रहे हैं, आज डिफेंस मेनिफेक्टरिंग में भारत की पहचान बनिये, और मैं आज खुशी जे कह सकता हूं, कि जो देश कभी डिफेंस के हर छोटी मोटी चीज बारते लाता था, आज दीरे दीरे दुनिया के कई देशों में, हम जो डिफेंस के एक्ट्रिंट मेनिफेक्टर कर रहे हैं, वो हम एक्सपोर्ट करने लगे हैं, दुनिया में डिफेंस मेनिफेक्टरिंग ह बहुत बड़ाई सफलता मिली है FDI Reforms उसने भी हमें बहुत बड़ी ताकत दी है MSM इसको बहुत बड़ा बल मिला है नई व्यवस्ताई विच्सित हुई है और उसके कान हमारा Manufacturing सक्टर हम दुनिया का इस Manufacturing हब बने जिस देश के पास इतिनी नवजवान सक्टी हो जिस देश के अंदर इस सामर्त हो हम Manufacturing की दुनिया में भी Industry 4.0 में हम बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे जाना चाहते है और इसके लिए आवश्चे है Skill Development उस पर भी हमने बल दिया है और Skill Development पे भी हमने नए Model ताई की है हमने जन भागी दारी को जोड़ा आए ताकि तुरंद requirement के नुसार Skill Development हम कर सेके और मुझे भी स्वास है बेलाल के लिए की प्राचीर से कह रहा हूँ वो दिन दूर नहीं होगा जो बारत Industrial Manufacturing का हब होगा दुनिया उसकी तरफ देखती होगी आज विश्व की बहुत बड़ी कंपनिया भारत में निवेश करना चाहती है ये तुनाओ के बाद मैंने देखा मैंने तीसरे कारकल में जितने लोग मुझे मिलने के लिए मांग कर रहे वो ज्यादातम निवेशक लोग है विश्व भर के निवेशक है वो आना चाहते हैं भारत में निवेश करना चाहते है ये बहुत बड़ा golden opportunity मैं राज्य सरकारों से आगरा करता हूँ कि आप निवेशकों को आकर सित करने के लिए सपस्ट निती निधारित कीजिए गुड गवर्नन्स का अस्वासन दीजिए law and order situation के लिए उनको भरोसा दीजिए हर राज्य एक तंद्र स्परधा में आगे आए राज्य राज्य के बीच निवेशकों को खुईचने के लिए स्परधा होनी चाहिए निवेशकों को लिए ताकि उनके राज्य में निवेशक आएंगे उनके राज्य के नव जमानों को स्थानिय रूप से आउसर मिलेगा रोजगार का आउसर मिलेगा नीतियों में परिवर्तन लाना चाहिए तो global requirement का अनुसार नितियों को राज्यों ने परिवर्तित करना चाहिए लेंड की आवसकता है तो राज्यों ने लेंड बेक बनानी चाहिए good governance single point पर काम करने के लिए राज्य जितने proactive होंगे जितने ज़्यादा प्रयास करेंगे जो निवेशक के साथ रोजमरा का काम पढ़ता है और इसले मैं राज्यों से आग्रे करूंगा कि जब विश्व पूरा भारत की तरव आकर्जित हो रहा है विश्व पूरा भारत में निवेश करने के लिए प्रतिवत्त हो रहा है ताब यह हमारा दाइत्व बनता है पॉलिटी के लिए पहचानी जाए यह बहुत जरूरी है अब विश्व के लिए हमें डिजाइन अप इंड का खेत्रा डिजाइन इन इंडिया इस पर हमने बल देना है हमें कोशिज करणी है और इसलिए हमें कौलिटी पर बल दे करके आगे बढ़ना है हमारे पास कालेंट है डिजाइन के खेतरम हैं दुनिया को बहुत तो नया दे सकते हैं design in India इस आहवान को लेकर करके हमें अब आगे चलना है design in India and design for the world इस सपने को लेकर करके चलना है मैं देख रहा हूँ, gaming की दुनिया का बहुत बड़ा market खड़ा हुआ है लेकिन आज भी gaming की दुनिया पर प्रभाव खास करके उन खेलों को बनाने वाले लोग, प्रोड़क करने वाले लोग, विदेशी कमाईफ होती है बारत के पास बहुत बड़ी विरासत है हम गेमिंग के दुनिया में बहुत नई टैलेंट को लेकर करके आ सकते विश्व के हर बच्चे को हमारे देश के बनी हुई गेमिंग के और आकरिशी कर सकते है मैं चाहता हूँ कि भारत के बच्चे, भारत के नउजवान, भारत के आईटी प्रोफेशनल्स भारत के AI के प्रोफेशनल्स, वे गेमिंग के दुनिया को लीड करें फेलने में नहीं, गेमिंग के दुनिया में हमारे प्रोडक्ट पुरे विश्वा में पहुंचने चाहिए, और पुरी दुनिया में हमारे एनिमेटर्स काम कर सकते हैं, एनिमेशन की दुनिया में हम अपनी दात जमा सकते हैं, हम उद दिशा में काम करें, मेरे पैरे देश वा है भारत ने उच्छा में काभी कतम उठाए हैं आप विश्व को आस्वस्त करते रहे हैं और शब्दों से नहीं अपने कारियों से प्रात्व प्रनामों से हमने विश्वकों आस्व нравится भी किया है और विश्व को आशेर रिये चकीज भी किया है कि हम ही है जिन्नोंने सिंगल यूड प्लास्थीक पर प्रतिवन लगाया है I am हमने रिन्यूबल एनर्जी पर विस्तार किया है हमने रिन्यूबल एनर्जी को एक नहीं ताकत दी है आने वाले कुछ वर्षों में हम नेट जीरो फ्यूचर के और आगे बढ़ रहे हैं मुझे आद है पहरी सेकोड मैं जिन देशों ने अपने लक्षन निर्धारित किये थे आज में लाल के लिए की प्राचिर से मेरे देश वास्चों की ताकत दुनिया को बताना चाहता है जी ट्वेंटी देश के समूँ जो नहीं कर पाएं उन मेरे देश के नागरी को ने करके दिखाया है मेरे देश वास्चों ने करके दिखाया है हिंदुस्तान ने करके दिख पहरीज एकोड के अंदर जो टार्गेट हमने ताई किये थे उन टार्गेट को समय से पहले पूरा करने वाला G20 देशों के समूमें अगर कोई है तो एक मात्र मेरा हिंदुस्तान है एक मात्र मेरा भारत है और इसने गर्व होता है साथिए रिन्यूबल एनरजी के 500 गीगावर्ट तक ले जाने के लिए बक्सद से काम आप पलपना कर सकते हैं कि कितना बड़ा लक्ष है दुनिया के लोग सिर्फ 500 गीगावर्ट शब्द सुनते हैं तो मेरी तरफ ऐसे ऐसे देखते हैं लिगनाच मैं विश्वात से कह रहा हूँ स्वासियों को इस लक्ष को भी हम पूरा करके रहेंगे और ये मानमजाच्टी हिसेभा करेगा हमारे भवश्वी की भावश्की गारंटी बरेगा हमने पेंटी थर्टी तक हमारी रेलिवे को नेट जिरो एमिशन का लक्ष लेकर के हम चलता हैं साथ को पी-म सुर्य गर मुप्त बिजली योजना उसको एक नई ताकत देने वाली है और ये बड़लाव का फल मेरे देश के सामाने परिवार को मिलागा विश्रेश करके मेरे मद्यमबर को मिलेगा जब उसका बिजली का मुप्त हो जाएगा इलेक्रिय वेहिकल उसे मांग बढ़ती जा रही है जगर पी-म सुर्य गर योजना से वो बिजली उत्पादन करता है सुर्य से तो उसका वेहिकल का प्रवाज का खर्चा भी वो कम कर सकता है साथियों हम Green Hydrogen Mission लेकर के एक Global Hub बनना चाहते हैं बहुत तेजी से नीतिया बनाई गई है बहुत तेजी से उसका implementation का काम हो रहा है और भारत Green Hydrogen एक New Energy की दिशा में हम चाना चाहते हैं और यह सारे जो प्रयाद चल रहे हैं ट्राइमेट की चिंता तो ही है Global Warming की चिंता है लेकिन इसके अंदर Green Jobs की बहुत बड़ी संभावना है और इसलिए आने वाले कालखंड में Green Jobs का महत्वा बढ़ता है तो उसको जब से पहले Capture करने के लिए मेरे देश के नव जवानों का उसर देने के लिए और Green Jobs के लिए एक बहुत बड़ा खेत्र को बढ़ावा दे रहे है मेरे प्यारे देश वास्यों आज हमारे साथ इस तिरंगे जंडे की नीचे वो नवजवान बैठे हैं जिन्होंने ऑलिम्पीक की दुनिया में भारत का पर्चम लहराया मेरे देश के सभी अथलीट्स को मेरे देश के सभी खिलाडियों को 140 करोर देश वास्यों की तरब से बढ़ाई देता हूँ और हम नए सपने नए संकल्प अतंतिक पुर्शात के साथ नए लक्षों को हासिल करने के लिए आगे बढ़ेंगे ऐसा में विश्वास के साथ उनको शुबकामनाई भी देता हूँ आने वाले कुछ दिनों में भारत के एक बहुत बड़ा दस्ता परालिम्पिक के लिए परिज जाना के लिए रवाना होगा मैं मेरे सभी परालिम्पिक खिलाडियों को भी रुदेश से बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ साथ क्यों भारत ने G20 को और्गनाईज किया हिंदुस्तान के अनेक शहरों में और्गनाईज किया दोसे से जादा इवेंट किये पूरे बिश्व में G20 का इतना बड़ा व्याप इतना बड़ा कारिकम कभी नहीं हुआ इस बार हुआ इसने एक बात सित्य कर दी है कि भारत में बड़े से बड़े काम कारिकम और्गनाईज किनी की ताकत है भारत को किसी कोई भी हस्पिटालिटी का सामर्थ भारत में सबसे ज़्यादा है अगर ये सिद्ध हो चुका है तो साथियों हिंदुस्तान का सपना है कि 2036 में जो ऑलिम्पिक होगा वो मेरे हिंदुस्तान की धर्ती पर हो इसके लिए हम तयारी कर रहे हैं उसके लिए हम आगे जोगे साथियों समाज के आखरी तपके के जो लोग है ये हमारा सामाजिक दाइत्व है अगर कोई पीछे रह जाते हैं तो हमारी आगे बढ़ने की गती कम कर देता है और इसलिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो भी सफलता तब मिलती हैं पीछे वाले को भी साथ साथ आगे ले आए और इसलिए हम सब का दाइत्व बनता है कि हमारे समाज में आज भी जो खेत्र पीछे रह गए है जो समाज पीछे रह गए है जो लोग पीछे रह गए हो हमारे छोटे छोटे किसान हो हमारे जंगलों में रहने वाले मेरे आदिवासी भाई बहनों हमारी माताएं बहने हो हमारे मजदूर हो हमारे शमीशाती हो हमारे कामगार लोग हो इन सब को हमें बराबरी में लाने के लिए हमारे बराबर लाने के लिए बरपूर प्रयास करना है लेकिन अब गती पकड़ गई है अब लंबे दिन तक हमें वो करना नहीं पड़ेगा बहुत जल्द वो हमारे पास पहुंच जाएंगे हमारी बराबरी में आजाएंगे हमारी ताकत बहुत बढ़ जाएगी और बड़ी संबेदना के साथ हमें इस काम को करना है और इसके भी अंग्रेजों के ना को दम करने वाला हमारा देश का एक आदिवासी वक्त था 20-22 साल की उमर में उसने अंग्रेजों के ना को दम ला दिया था जिसको आज भगवान बिर्शा मुंडा के रुक में लोग पूजा करते हैं भगवान बिर्शा मुंडा की 150 वी जैंती आ रही थे कि हम सब के लिए प्रेणा का कारण बने समाज के प्रती छोटा सा छोटा व्यक्ति भी देश के लिए कैसी जज़वाज रखता है उससे बड़ी प्रेणा भगवान बिर्शा मुंडा से अधिक कौन हो सकता है आईए हम परसा बगवान बिर्शा मुंडा की 150 वी जैंती जब मनाएं सब्वेदन सिल्का का हमारा व्याप बड़े समाज के प्रती हमारा ममभाव बने हम समाज के हर भी व्यक्ति को गरीबों को दलीत को पिष्डों को आदिवाच्चों को हर एक को हम अपने साथ लेकर के चले इस संकल्प को लेकर के चलना है मेरे प्यारे देश वाज़ियो हम संकल्प साथ तो बढ़तो रहे हैं बहुत आगे बढ़ रहे हैं लेकिन ये भी सच है कि कुछ लोग होते हैं जो प्रगति देख नहीं सकते कुछ लोग होते हैं जो भानत का भला सोच नहीं सकते हैं जब तक खुद का भला नहो तब तक उनको किसी का भला अच्छा नहीं लगता है ऐसी विक्रुत मानसिक्ता से बरविये लोगों की कमी नहीं होती है देश को ऐसे लोगों से बचना होगा बेन निर्शा की गर्त में डुबे हुए लोग है ऐसे मुठी बन निर्शा की गर्त में डुबे हुए लोग जब उनके गोद में विकुरती पलती है तब वो विनास का कारण बन जाती है सर्वनास का कारण बन जाती है एनारकी का मार्ग ले लेती है और तब देश को इतनी बड़ी हानी हो जाती है जिसकी भरपाई करने में हमें नए सिरे से महनत करनी पड़ती है इसलिए ऐसे जो चुटपुर्च निराशावदी तत्व होते हैं वो सिर्फ निराश ही तरह नहीं है उनकी गोग में विकृती पल रही है ये विकृती विनास के सर्वनास के सपने देख रहे हैं ताने बाने जोड़ने की प्रयासों में लगी हुए देश को इसे समझना होगा लेकिन मैं देशवासों को कहना चाहता हूँ कि हम हमारी नेक नियत से हमारी इमांदारी से राष्ट के परकि हमारे समरपन से हम सारी परिष्टित्यों के बावजिद्धिये विपरित मार्च पर जाने वालों के लिए उनके भी दिल जीत करके हम देश को आगे बढ़ने के हमारे संकल पे कभी भी पीछे नहीं रटेंगे यह मैं विश्वाद देना था इस आथियो चुनोतिया है अन गिनद चुनोतिया है चुनोतिया भीतर भी है चुनोतिया बाहर भी है और जैसे जैसे हम ताकतवर बनेंगे जैसे जैसे हमारा तबज्जु बढ़ेगा तो चुनोतियां भी बढ़ने वाली है बहार की चुनोतियां और बढ़ने वाली है और मुझे उसका बली पाती अंदाज है लेकिन मैं ऐसी शक्तियों को कहना चाहता हूँ भारत का विकाज किसी के लिए संकट लेकर के नहीं आता है हम विश्व में समरुद्ध थे तब भी हमने कभी दुनिया को युद्ध में नहीं जोंका है हम बुद्ध का देश हैं युद्ध हमारी राह नहीं है और इसलिए विश्व चिंतितना हो भारत के आगे बढ़ने से मैं विश्व समुदाय को विश्वाद जिलाता हूँ कि आप भारत के समस्कारों को समझिए भारत के हजारों साल के इतिहास को समझिए आप हमें संकट मत बारिये आप उन तर्कीबों से न जुड़िये जिसके कारण पूरी मान वज़ात का कल्णान करने का सामर्थ जिस भूमी में उस भूमी को ज्यादा मेहनत करने पड़िए लेकिन फिर भी मैं देश वाचra को कहना चाहता हूँ चुनोत या कितनी ही क्योना हो चुनोती को चुनोती देना यह हिंदुस्तान की फित्रत बय है ना हम दिएंगे ना हम ठकेंगे ना हम रुकेंगे ना हम चुकेंगे हम संकल्पों की पुर्ति के लिए 144 करोड देश वाच्चों का भाग्य बदनने के लिए भाग्य सुनिचित करने के लिए राज के सपनों को साकार करने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे हर बद नियत वालों को हम हमारी नेक नियत से जीतेंगे यह मैं भी स्वाद देता हूँ मेरे पहरे देश वाद चूँ समाज की मनोरचना अबे भी बदलाव कभी कभी बहुत बड़ी चुनोती का कारण बन जाता है हमारा हर देश वासी ब्रस्टाचार की दिमक से परिशान रहा है हर स्कर के ब्रस्टाचार ने सामान ने मानवी का व्यवस्ताओं के प्रति विश्वाद तोड़ दिया उसको अपनी योग्यता च्छमता का प्रति अन्याय की जो गुस्सा होता है वो राश्ट की प्रक्रतिय में नुक्षान करता है आर इसलिये हमने बाव्यापक ग्रूप से प्रस्टाचार के खिलाब एक जंग छेड़ा है मैं जानता हूँ इसकी कीमत मुझे चुकानी पड़ती है मेरी प्रतिष्टा को चुमा कुआनी पड़ती है लेकिन राश्ट से बड़ी मेरी प्रतिष्टा नहीं हो सकती है राश्ट के सपनों से बड़ा मेरा सपना नहीं हो सकता आर इसलिये इमानदारी के साथ प्रस्टाचार के खिलाब मेरी लड़ाई चारी रहेगी तीवरगती से जारी रहेगी और ब्रस्टाचारियों पर कारवाई चुरूर हो ली मैं ब्रस्टाचारियों के लिए भैका वाता हूं पादा करना चाहता हूं ताकि देश के सामान नागरी को लूट रेगी जो परंपरा बनी है उस परंपरा को मुझे रोकना है लेकिन सबसे बड़ी नई चुनोती आई बरस्टाचारियों से निपटना तो है लेकिन समाज जीवन में उच्च स्तर पर एक जो परिवर्तन आया है वो सबसे बड़ी चुनोती भी है और एक समाज के लिए सबसे बड़ी चिंता भी है क्या कोई कल्प ना कर सकता है कि मेरे ही देश में इतना महान संभिदान हमारे पास होने के बाउजित है कुछ ऐसे लोग निकल रहे हैं जो प्रिष्टा चार का महिमा मंदन कर रहे हैं खुले आम ब्रिष्टा चार का जैजे कार कर रहे हैं समाज में इस प्रकार के बीज बोने का जो प्यास हो रहा है ब्रिष्टा चार का जो महिमा मंदन हो रहा है ब्रिष्टा चारियों के स्विकार्यता बढ़ाने का जो निरंतर प्यास चल रहा है वो स्वस्त समाज के लिए बहुत बड़ी चुनोती बन गया है बहुत बड़ी चिंता का विश्य बन गया है प्रस्टाचारियों के प्रति समाज में दूरी बनाये रखने से ही किसी भी प्रस्टाचारी को प्रस्टाचार पर जाने से डर लगेगा अगर उसका महिमा मंदन होगा तो जो आज ब्रसाचार नहीं करता है उसको भी लगता है कि इतो समाज बर प्रतिष्ठा का रंग बन जाता है उस रास्ते में जाने में बुरा नहीं है मेरे प्यारे देश वाजियो बंगला देश पर जो कुछ भी हुआ है उसको लेकर पड़ोसी देश के नाते चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूँ मैं आशा करता हूँ कि बहाँ पर हाला जल्द ही सामान्य होंगे खास करके 140 करोड देश स्वाज़ों की चिंता कि वहाँ हिंदू वहाँ के अलपसंख्यक उस समुधाय की सुरक्षा सुदिश्चित हो बारद हमेशा चाहता है कि हमारे पड़ोसी देश सूख और शान्ती के मार्क पर चले शान्ती के प्रति हमारा कमिट्मेंट है हमारे संसकार है हमाने वाले दिनों में बंगला देश के विकास यात्रा में हमेशा हमारा सुबचिंतन ही रहेगा क्योंकि हम मानवजाद के भलाई सोचने वाले लोग है मेरे पहरे देश वास्यों हमारे समिधान को 75 वर्ष हो रहे हैं भारत के समिधान के 75 वर्ष की यात्रा देश को एक बनाना देश को स्रेष्ट बनाने में बहुत बड़ी भूमी का रही है भारत के लोकतंत्र को मजबूती देने में हमारे देश के समिधान की बहुत बड़ी भूमी का रही है हमारे देश के दलीत, पिडीत, सोचित, बंचीत को सुरक्षा देने का बहुत बड़ा काम हमारे समिधान ने किया है अब जब समिधान के 75 वर्स हम बनाने जा रहे हैं तब हम देश वाजियों ने समिधान में निर्देश्ट कर्तवे के भाव पर बल देना बहुत जरूरी है और जब मैं कर्तवे की बात करता हूँ तब मैं सर्म नागरिकों पर बोज बनाना नहीं चाहता हूँ कर्तवे केंद्र सरकार के भी है कर्तवे केंद्र सरकार के हैं मुलाजिम के भी है कर्तव ये राजे सरकारों के भी है, राजे सरकार के है, मुलाजिम के है कर्तव ये हर्थानिय स्वरायत संस्ता के है क्या है पंचायत हो, नगरपाली का हो, मा नगरपाली का हो, तैसल हो, जिला हो हर किसी के कर्तव है लेकिन साथ साथ 140 करोर देश वाच्छों की कर्तव्य अगर हम सब मिल करके अपने कर्तव्यों का निर्वा करेंगे तो हम अपने आप औरों के अधिकारों की रक्षा करने के लिए निवित बनेंगे और जब कर्तव ये का पालन होता है तब अधिकारों के रख्षा निहीत होती है उसके लिए कोई अलग से प्रयास करने की जुरूत नहीं पढ़ जाती है मैं चाहता हूं कि हमारे इस बाव को लेकर हम चलेंगे हमारा लोकतंतर में मजबूत होगा हमारा सामर को और बढ़ेगा और हम एक नई शक्ति के साथ आगे बढ़ेंगे मेरे प्यारे डेश वास्यों हमारे देश में सुप्रिम कौट ने बार बार युनिफर्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अनेक बार आदेश दिये हैं क्योंकि देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाए भी है कि जिए सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सथ मुझ में तो एक प्रकार का कम्मिनल सिविल कोड है बेदबाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोर्ट से जब सम्विदान के 75 वर्स मना रहे हैं और सम्विदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कोर्ट भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो सम्विदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सब का दाइत्व है और मैं मानता हूँ इस गंबीर विशे पर देख में चर्चा हो ग्यापक चर्चा हो हर कोई अपने विचारों को लेकर कर आए और उन कानूनों को जो कानून दर्म के अधार पर देख को बाटते जो उचनीच का कारण बन जाते है ऐसे कानूनों को आदोनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कॉमिनल सिविल कोड में 35 साल बिताए हैं अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरब जाना होगा और तब जाकर के देश में धर्मे के आधार पर जो बेजबाव हो रहे हैं सामान नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति मिलेगी मेरे प्यारे देश वाजियो जब मैं देश पर एक चिंता हमेशा कहता हूँ परिवारबाद जातिवाद भारत के लोग तंत्र को बहुत मुक्षान कर रहा है देश को लोग राजनीती को हमें परिवारबाद और जातिवाद से मुक्ति दरानी होगी आज हमने मैं देख रहा हूँ मेरे सामने जो नौजवान है उसमें लिखा हुआ है माई भारत जिस संगतिन का नाम है उसकी चर्टा लिखी है यहां बहुत बढ़िया तरीके से लिखा हुए माई भारत के अने एक मिशन है एक मिशन ये भी है कि हम जल्द से जल बेश में राजनितिक जीवन में जन प्रतिजिती के रूपे है एक लाख ऐसे नवजवानों को आगे लाना चाहते है शुरुवात में एक लाख नवजवानों को आगे लाना चाहते है जिनके परिवार में किसी का भी कोई राजनितिक बैक्ग्राउंड ना हो जिसके माता, पिता, भाई, बेहन, चाचा, मामा, मामी कभी भी राजनीती में नहीं रहे किसी भी पीडी में नहीं रहे ऐसे होनहार नवजवानों को फ्रेश ब्लड एक लाख चाहे वो पंचायत में आएं चाहे नगरपालीका में आएं चाहे जिला परिश्दों में आएं चाहे विदान सबा में आएं लोग सबहा में आए एक लाख नए नवजवान कोई भी प्रकार का पूर्वकार राजनीति नितियाथ उनके परिवार का ना-वो ऐसे फ्रेश लोग राजनीति में आए ताकि जातीवाद से मुक्ति मिले परिवार बाद से मुक्ली मिले लोग तंत्र को समृति मिले और जरूरी नहीं है कि एक दल में जाए। उनको जो पसंद हो दल में जाए। उस दल में जाकर के वो जन प्रतिति बन करके आगे आए। देश ताय करके चले किने आने वाले दिनों में एक लाख ऐसे नवजवान जो परिवार राजनिती से दूर दूर का समन्द नहीं है ऐसे fresh blood आएंगे तो सोज भी नहीं आएगी सामर्थ भी नहीं आएगा लोग तंत्र समरुद्ध होगा और इसलिए हमें इस दिशा में आगे होड़ा है और मैं चाहूंगा कि देश ने बार बार चुनाओ इस देश की प्रगेती में रुकावण बन रहे है गतिरोध पदा कर रहे है आज कोई भी योजना को चुनाओ के साथ जोड़ देना आसान हो गया है क्योंकि हर तिन मैने छे मैने कहीं कहीं चुनाओ चल रहा है कोई भी योजना जाहिर करोगा अब तो मिडिया में जाएंगे चुनाओ आया तो फलाना हो गया है हर काम को चुनाओ के रंग से रंग दिया गया है और इसलिए देश में व्यापक चर्चा हुई है सभी राजनितिक दलों ने अपने विचार रखे हैं एक कमिटी ने बहुत बढ़िया अपना रिपोर्ट तैयार किया है वन नेशन वन इलेक्षन के लिए देश को आगे आना होगा मेलाल किले से तिरेंगे की साक्षी मैं देश के राजनितिक दलों से आगर करता हूँ देश के समिधान को समझने वाले लोगों से आगर करता हूँ कि भारत की प्रगती के लिए भारत के समसाधनों का सरवातिक उप्योग जन सामाने के लिए हुश के लिए वन नेशन वन इलेक्षन के सपने को साकार करने के लिए हमें आगे आना चाहिए मेरे प्यारे देश्वासियो भारत का स्वर्णिम कालखंड है 2047 विख्षित भारत यह हमारी प्रतिक्षा कर रहा है बांधाये रुकावटे चुलोतिया उसको परास्त करके एक दर्ष अंकल्प के साथ यह देश चलने के लिए प्रतिबद्ध है और साथ्यों मैं साब देख रहा हूँ मेरे विशारों में कोई जीजक नहीं है मेरे सपनों के सामने कोई पर्दा नहीं है मैं साब साब देख सकता हूँ कि यह देश 140 करोर देश वाच्चों के परिस्रम से हमारे पूरवजों का खुन हमारी रगों में है अगर वो 40 करोर लोग आजादी के सपनों को पूर्ण कर सकते हैं तो 140 करोर देश वाच्चों संबुरुद्ध बारत के सपने को साकार कर सकते हैं तीन गुना तेज गती से काम करूँगा, तीन गुना व्यापक्ता से काम करूँगा, ताकि देश के लिए जो सपने है वो बहुत निकट में पुरे हो, मेरा हर पल देश के लिए है, मेरा हर्षन देश के लिए है, मेरा कान कान सिर्फ और सरफ मा भारती के लिए है, और इसलिए 24 by 7 for 2047 इस प्रतिवत्यता के साथ आएए मैं देश वात्यों का हवान करता हूँ हमारे पुर्वजोनों जो सप्णों देखे थे उन सप्णों को हम संकल पमराए अपने सप्णों को जोडे अपने पुर्शार्थ को जोडे और 20 सदी जो भारत की सदी है उस सदी में स्वर्णिम भारत बना के रहे उसी सदी में हम विक्सित भारत बना के रहे और उन सपनों को पूरा करते हुए आगे बढ़े और स्वदंत्र भारत में पच्चतर साल की यास्तरा के बाद एक नए मुकाम पर बढ़ रहा है तब हम कोई कोर कसर न छोड़े और मैं आपको भी स्वाज दिलाता हूँ आपने मुझे जो दाईतु दिया है मैं कोई कोर कसर नहीं छोड़ूँगा मैं महनत में कभी पीशे नहीं रहूँगा मैं साहस में कभी कतराता नहीं हूँ मैं चुनोतों से कभी टकराते से डरता नहीं हूँ क्यों? क्योंकि मैं आपके लिए जीता हूँ मैं आपके भविष्य के लिए जीता हूँ मैं आप भारत माता के उजबल भविष्य के लिए जी रहा हूँ और उस सपनों को पूरा करने के लिए आज दास्ट द्वज के शाया में तिरंगे की शाया में दर्शंकर्प के साथ हम आगे बढ़ें इसे के साथ मेरे साथ बोले भारत माता की बारत माता की बंदे बंदे जाहिन करक की बंदे जाहिने के साथ बंदे जाएंन। पुंशन जड़ दितर दुवाद तागशुक नामे जागे तागशुक आशिश मागे ताहे बन जयदाथा जड़ जड़ उंगर दॉयक जयए है आरत भाग्य विवादा जयदे, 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 जयदे From the ramparts of Red Fort in Delhi, Prime Minister Narendra Modi concluding his first address to the nation after entering his third term as the leader of the government in the country, outlining his hopes and aspirations for the people he leads. Greeting the crowds, greeting the nation as we all come together to celebrate our 78th Independence Day. So though the function here at Red Fort concludes the day